मैं हम आज एक बड़ा फैंसला आया है सुप्रिम कोड की तरफ से जो पॉलिटिकल पार्टिस के इलेक्टराल बॉंड्स से उनको मना कर दिया गया है कि अब वो नहीं यूज हो सकते हैं और ततकाल प्रभाद से उन्हें निश्क्रिय कर दिया गया है और उन्हें अवेद भी गोशिक किया है देखिया हम इलेक्टोरल बॉंड्स के इस डिस्जिजर्शन का स्वाधत करते हैं ये ट्रांस्पेरंसी के इंट्रस्ट में election funding की transparency की interest में बहुत महत्वकूर्ण कदम है वरना electoral bonds एक तरीका बन गए थे जिसके माध्यम से ये पता नहीं चल रहा था कि कौन व्यक्ती किसी political party को finance कर रहा है इस देश के लोकतंतर के लिए बहुत जरूरी है कि transparency रहे कि किस political party को कितना पैसा कौन लोग दे रही है और ये बहुत खुशी ये बात है कि सुप्रीम कोट ने ECI को तुरंत प्रभाव से कहा है कि किस party को कितने electoral bonds मिले उनकी सारी details को public domain में डाला जाए इस देश के हर नागरिक को ये जानने का अधिकार है कि जिस party को वोट दे रही है उस party को funding कहां से आई है क्योंकि ये एक नागरिक को जानने का अधिकार है कि क्या जो किसी राज्य में या जो केंदर में जो party शासन कर रही है क्या वो अपने voter की choice के आधार पर निड़ने ले रही है या जिसने उसे चंदा दिया है उसके आधार पर निड़ने ले रही है इसलिए ये लोकतंत्र के लिए बहुत ही महत्पून कदम है और हम इसका स्वागत करते हैं कि electoral bonds को तुरंत प्रभाव से अवैद घुशित कर दिया गया